Hello Frends, दोस्तों आज जो गाड़ी के बारे में हम वीडियो बनाएंगे वो ये है कि टाटा टियागो। टाटा टियागो का तो जानते हैं पेट्रोल आता है, अभी अभी नया है सीएनजी। तो सीएनजी के ऊपर हम वीडियो बनाएंगे। तो उसकी इंजन की बात पहले करते हैं। वन पॉइंट टू लीटर का रिवोटन इंजन है, पेट्रोल विथ सीएनजी। तो उसकी फ्रंट लुक, तो फ्रंट लुक के हमें arrow design, tri arrow designing की जो फ्रंट लुक है आपको देखने को मिलेगा, जो कि ब्लैक पियानो फिनिशिंग के साथ ये अवेलेबल है। और रेडिएटर ग्रिल जो है वो प्लास्टिक के साथ ही मिलने वाला है, उसमें कोई चेंज देखने को नहीं मिलता है। डी आर एल और फॉग लैंप इसमें अवेलेबल है क्योंकि टॉप वेरिएंट है, एक्स ज़ेड प्लस है। तो यहाँ पे लाइट की बात करते हैं, लाइट में हालोजिन के साथ इसमें प्रोजेक्टर भी मिलने वाला है, इंडिकेटर यहाँ पे मिलने वाला है। और उसके नीचे आपको अगर देखेंगे तो पार्किंग लैंप इसमें दिया जा रहा है। तो साइड व्यू देखते हैं। साइड व्यू में एक कमी आपको देखने को ये मिलेगा कि जो व्हील्स है उसमें आपको इसमें आलो व्हील नहीं दिया गया है, ये रिम व्हील है और इसमें प्लास्टिक व्हील कवर दिया गया है, जैसे एक्जेड वेरिएंट में आता है और जो एनर्जी में आता है उस तरह से। लेकिन आलो व्हील देता तो बहुत अच्छा होता, फिलहाल तो नहीं दिया है, लेकिन डिजाइनिंग बहुत अच्छा है। तो देखते हैं उसके मिरर को, मिरर ब्लैक पियानो फिनिश के साथ इंडिकेटर मिल रहा है, ऑटो फोल्ड है, देख लेते हैं। लॉक करेंगे तो ऑटोमेटिक क्लोज हो जाएगा और जैसे ही हम रिमोट से ओपन करेंगे तो ये glass automatic O R V M जो है वो ऑटोमेटिक ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पर क्रोम डिजाइनिंग दिया गया है, ज़्यादा कुछ दिया नहीं है क्रोम डिजाइनिंग, लेकिन यहाँ पर क्रोम डिजाइनिंग थोड़ा सा दिया है जो कि हैंडल और गाड़ी के लुकिंग और बेहतर बना देता है। और पीछे भी दिया गया है हैंडल में। तो रियर व्यू देखेंगे तो ज़्यादा कुछ तो चेंज नहीं है, जैसे नॉर्मल टियागो जैसे आता है उस तरह से है, जो टॉप वेरिएंट आता है। नीचे देखिए क्रोम फिनिशिंग दिया गया है। यहाँ पर देखिए टियागो का बैजिंग ऊपर टाटा का लोगो, और नीचे यहाँ पर आपको रिवर्स कैमरा अवेलेबल कर दिया गया है कि टॉप वेरिएंट है। तो इसमें तो पार्किंग सेंसर नहीं दिया गया है क्योंकि कैमरा है इसलिए नहीं दिया गया है। और टेल लैम्प में कोई चेंज देखने को नहीं मिलेगा। और यहाँ पर आई सी एन जी क्या बैजिंग आपको देखने को मिलेगा क्योंकि ये सी एन जी है। और बूट भी देख लेते हैं क्योंकि इसका जो मेन पॉइंट है कि बूट स्पेस है या नहीं, लेकिन मैं अभी कहूँगा कि इसमें नहीं है, फिर भी दिखा देता हूँ।
ये देख लीजिए जो मेन पॉइंट है, सिक्सटी लीटर का टैंक है, सी एन जी का टैंक है। ये ऑन ऑफ का पोजीशन है। ये ज़्यादा आपको ये देखिए यहाँ पर क्लोज ऐसे होगा और ये ऐसे ओपन, अभी ओपन में है। तो इसमें ज़्यादा आप जो जानने के बाद इसको ज़्यादा यूज कीजिए, नहीं तो बहुत प्रॉब्लम हो सकता है। तो आप पहले जब गाड़ी लेंगे तो ये ज़रूर ये याद रखना कि यहाँ पर क्लोज होता है और ऐसे ओपन होता है, लिखा भी है, आरो मार्क दिया है। तो यहाँ पे देखिए बूट स्पेस एक्चुअली इसमें नहीं है। मैं कहूँगा अगर आप गाड़ी की माइलेज चाहते हैं, गाड़ी आप लॉन्ग रूट लेते हैं, देखिए माइलेज तो ये ट्वेंटी सिक्स ट्वेंटी सेवन आता है, कंपनी क्लेम करता है तो एक के जी में। तो आपको अगर ज़्यादा लगेज चाहिए तो ये गाड़ी आपके लिए नहीं है। अगर लगेज नहीं चाहिए, आपको ज़्यादा दूर जाना है, माइलेज चाहिए तो ये गाड़ी आपके लिए है। अगर आपको लगेज लेना है तो ये गाड़ी आपके लिए बिल्कुल भी नहीं है, मैं एक बोल देता हूँ। तो यहाँ पे देखिए जो स्पेयर व्हील है वो आपको ऐसे करना पड़ेगा, सीट को डाउन करना पड़ेगा। सीट डाउन होने के बाद तो पहले देखिए सीट को ऐसे लॉक से अनलॉक करना पड़ेगा, उसको उठा देने से ये अनलॉक हो जाएगा। अनलॉक होने के बाद सीट ऐसे डाउन कर दीजिए। सीट डाउन होने के बाद आप देखिए इस तरह से आप अपना जो स्टेपिन है तो इस तरह से आप अपना स्पेयर व्हील जो निकाल सकते हैं। उसके नीचे आपको जैक दिया गया है और यहाँ पर टूल्स देखिए, यहाँ पर टूल्स है। तो इस तरह से थोड़ा प्रॉब्लम भी है क्योंकि अगर यंग कोई होगा तो आराम से निकल सकता है, अगर कोई बुजुर्ग गाड़ी, जो बुजुर्ग आदमी कोई गाड़ी चला रहा है तो थोड़ा प्रॉब्लम होगा। सीट डाउन करने के बाद इस तरह से आपको निकालना पड़ेगा क्योंकि टैंक इतना बड़ा दिया है कि वहाँ से आप निकल नहीं सकता। तो ये प्रॉब्लम है। लगेज इसमें आप कैरी नहीं कर पाएंगे, जो सीट में या कुछ होगा यहीं पे रखेंगे तो पीछे तो आप बिल्कुल भी नहीं रख सकते। तो ये तरह तो ये तरह गाड़ी की जो सच्चाई है मैंने आपको बताया। गाड़ी बहुत अच्छा है, टियागो फोर स्टार रेटिंग के साथ आपको जो फोर स्टार सेफ्टी के साथ ये सी एन जी दे रहा है, जो काफ़ी सेफ्टी भी अच्छी है। इस टाटा गाड़ी तो सेफ्टी के लिए जाना जाता है। अगर लगेज की बात मैंने जैसे कहा, जो सच्चाई है मैंने आपको कहा, सच्चाई था मैंने तो आपको कह दिया है। तो उसके बाद जो इंटीरियर है उसके अंदर जाएंगे और देखेंगे इंटीरियर में क्या क्या सब डिजाइनिंग दिया गया है। तो की इस तरह से आपको एक मैनुअल की और एक रिमोट की मिलेगा, तो ओपन करते हैं। फैब्रिक डिजाइनिंग का सीट अगर आप देखेंगे तो इसमें है एरो डिजाइनिंग के प्रिंट दिया गया है इसमें। इग्निशन को ऑन करते हैं, ठीक है। डिजिटल क्लस्टर तो दिया है, सी एन जी मोड एक्टिवेट लिख रहा है। यहाँ पे यहाँ पे सी एन जी का लेवल दिखाएगा और यहाँ पर पेट्रोल कितना है इसका जो लेवल है वो यहाँ पर दिखाता है। जिस तरह से पेट्रोल का नीचे दिखाता है और सी एन जी का ऊपर है। तो टोटल डिजिटल क्लस्टर जो बाकी टियागो में आ रहा है इस तरह से है। स्टीयरिंग में कोई चेंज आपको देखने को नहीं मिलेगा, माउंट कंट्रोल एक साइड पर मिल रहा है इसमें। इंफोटेनमेंट सिस्टम में कोई चेंज देखने को नहीं मिलेगा।
तो इस तरह से रिवर्स कैमरा देख लेते हैं, रिवर्स कैमरा इसमें है। और नीचे यहाँ पर आपको यहीं पे देखने को मिलेगा जो सीएनजी है, आप यहीं से चेंज कर से माने चेंज करेंगे जब भी स्टार्ट हो जाए। स्टार्ट ये पेट्रोल में होता है, उसके बाद जो आप गाड़ी रनिंग के टाइम आप सीएनजी को चेंज कर सकते हैं, सीएनजी पे ला सकते हैं, लेकिन पेट्रोल पे गाड़ी स्टार्ट होता है। आप चाहे तो मैनुअल बुक भी आप देख के जो यहाँ पर दिया है एक एक्स्ट्रा देखिए, supplement for Tiago C N G और टिगोर सीएनजी एक है, टियागो टिगोर, तो आप इस पर पढ़ सकते हैं। इसमें बहुत कुछ दिया है। जिस तरह से मैं और एक पॉइंट आपको दिखाऊंगा, तो यहाँ पे जो बाद में बात करेंगे उसके बारे में। तो यहाँ पे देखें ऑटो क्लाइमेट यहाँ पर दिया है, आप ऑटो यूज करके एसी चला सकते हैं। नीचे यूएसबी पोर्ट दिया है और यहाँ पर ट्वेल्व वोल्ट का सॉकेट, गियर लीवर में कोई चेंज नहीं है। यहाँ रख सकते हैं, दिया है जगह रखने के लिए, मोबाइल या कुछ रखने के लिए। यहाँ पर कप होल्डर दोनों दिया है, आप यहाँ पर रख सकते हैं। और बात करें तो डैशबोर्ड की, डैशबोर्ड डुअल कलर में ये अवेलेबल है, ब्लैक के साथ व्हाइट कॉम्बिनेशन है। आप देख सकते हैं ब्लैक के साथ व्हाइट कॉम्बिनेशन का जो हैंडल है वो क्रोम फिनिशिंग है, और जो एसी वेंट है वो उसमें क्रोम फिनिशिंग दिया है, ब्लैक पियानो के प्या मतलब ब्लैक पियानो फिनिशिंग के साथ ये जो क्रोम फिनिशिंग डिजाइनिंग बहुत अच्छा लगता है देखने में, जो एक लग्जरी कार जैसा लगता है। तो यहाँ पे एक पॉइंट दिया है, देखिए फायर एक्सटिंग्विशर दिया है। ए, तो यहाँ तो दिया है, ठीक है, आग बुझाने के लिए बहुत है, सीएनजी गाड़ी है, सेफ्टी के लिए दिया है। लेकिन ये जरा बाहर दिया, सीट के बाहर दिया है, जहाँ पर आप पैर रखोगे वहीं पर ये दे दिया है। ए, और ये अगर सीट के नीचे होता या फिर ऊपर होता तो बहुत अच्छा होता है, क्योंकि दिया है बार बार पैर बजेगा, यहाँ पर थोड़ा एडजस्ट होके आपको बैठना पड़ेगा। कंफर्टेबल तो मैं नहीं कर सकता, लेकिन बैठने में ज़रूरी है, यहाँ पर टच होगा तो ये थोड़ा ऊपर अगर रहता या सीट के अंदर रहता तो बहुत अच्छा होता। तो फिलहाल तो यहीं पे दिया है, एडजस्ट करके आपको बैठना पड़ेगा। तो स्टार्ट करके देखते हैं, पहले स्टार्ट करते हैं क्लच के यार। देखिए सीएनजी अभी लो दिखा रहा है क्योंकि अभी इसमें लोड नहीं हुआ है, फिलहाल पेट्रोल में ही है। तो जैसे ही स्टार्ट होगा वो पेट्रोल में होगा, ऑटोमेटिक वो सीएनजी पर चला जाएगा, या रनिंग का टाइम आप सीएनजी पर ट्रांसफर कर सकते हैं। तो स्टार्ट का कंडीशन भी कुछ है, किस किस टाइम पर स्टार्ट नहीं होता है। मैंने जैसे बोला कि मैनुअल बुक में एक दिया है सीएनजी का, तो सीएनजी का भी बुक दिया है। आप चाहे तो किस तरह से स्टार्ट नहीं होगा, यानी कि जो फ्यूल लीड है वो फ्यूल लीड ओपन है तो गाड़ी स्टार्ट नहीं होगा। तो मैं आपको दिखा देता हूँ, लाइव दिखा देता हूँ। ओपन कर लेते ही है, देखिए ये उसको ओपन कर दिया। देखिए ओपन होने के बाद यह दिखा दे रहा ओपन है। तो देखिए अभी मैं इग्निशन को ऑन करता हूँ। इग्निशन ऑन होने के बाद देखिए क्लस्टर पर क्या लिख रहा है, Close fuel lid, okay. अभी आप स्टार्ट करता हूँ, देखिए क्लोज किया, ये स्टार्ट देखिए नहीं हो रहा है, मैंने क्लोज किया है, देखिए नहीं हो रहा है। उसको अभी जब तक क्लोज ना करे वो स्टार्ट नहीं होगा। मैं दिखा देता हूँ सिस्टम क्या है। वो सिस्टम देखिए, यह पर यहाँ पेट्रोल डाल सकते हैं, यहाँ पर आप सीएनजी लोड कर सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए एक सेंसर दिया है, यही सेंसर की अगर ये ओपन होता है तो ये सेंसर जब तक क्लोज ना हो तो गाड़ी इंजन स्टार्ट नहीं होगा। तो इसको आप उसके हमेशा याद रखना, पेट्रोल या सीएनजी डालने के बाद इसको क्लोज करना है, क्लोज नहीं होगा तो गाड़ी स्टार्ट भी नहीं होगा। देखिए अभी हो जाएगा स्टार्ट, देखिए आराम से अभी स्टार्ट हो जाएगा गाड़ी। तो ये एक अच्छा ऑप्शन है माइलेज के लिए। छब्बीस सत्ताईस के आएगा एक केजी के माइलेज के हिसाब से। अगर एक केजी हम डालते हैं तो ये छब्बीस या सत्ताईस किलोमीटर जाएगा गाड़ी, और पेट्रोल से में तो अठारह ही जाता है। अगर मैंने जिस तरह से कहा, आप बूट स्पेस इसमें तो नहीं मिल रहा है, बूट स्पेस टोटल नहीं है आपको, जिस तरह से मैंने देखा है बूट स्पेस इसमें नहीं है। अगर आप ज़्यादा लगेज लेते हैं तो ये आपके लिए नहीं है। अगर लगेज कम है, आप ऑफिशियल यूज कर सकते हैं, ज़्यादा दूर हर, हर माने रेगुलर आप गाड़ी चलाते हैं सौ किलोमीटर, तो ये आपके लिए बहुत अच्छा है। क्योंकि अगर तीन लीटर तीन के जी के हिसाब से आप डालते हैं सीएनजी तो आप चला सकते हैं गाड़ी, अस्सी नब्बे किलोमीटर भी जा सकता है गाड़ी। और जिस तरह की अभी सेवेंटी फाइव या सेवेंटी सेवन पर के जी है सीएनजी, पेट्रोल तो अभी हंड्रेड पार है, तो ये भी बच सकते हैं आप, खर्चे से भी बच सकते हैं। और अगर बाई चांस अगर फायर फायर कुछ होता है, ये भी दिया है आपके लिए सेफ्टी के लिए। ये सब सब टेस्ट होकर भी गाड़ी आया है मार्केट में, तो इतना सेफ्टी देगा। Tata Motors four star rating car है, सेफ्टी के लिए जाना जाता है टाटा कार। और अच्छा इंजन है, रिवोटन इंजन है, उसके साथ सीएनजी दिया है, ये आपके लिए सेफ्टी के लिए दिया है। अगर ज़रूरत पड़े तो इसे ओपन करके आप इसको निकाल के स्प्रे कर सकते हैं। एक पाउडर ही है जो स्प्रे कर सकते हैं, जहाँ पर आग लगे वहाँ पर आप स्प्रे कर सकते हैं। बहुत अच्छा ऑप्शन है, दिया है ये सेफ्टी के लिए इस गाड़ी में। तो जैसे मैंने कहा कि आप वहाँ पर स्पेयर व्हील भी है, इसको आप सीट फोल्ड करके आप स्पेयर व्हील निकालेंगे। और स्पेस तो नहीं है वहाँ पर ज़्यादा चीज़ सामान जो है आप एडजस्ट करके नहीं रख सकते। छोटा छोटा जो बैग है आप उसी साइड में, जो टैंक है उसी के साइड में आप रख सकते हैं। सिक्सटी लीटर का टैंक दे दिया है इसमें। और माइलेज जैसे मैंने बोला ट्वेंटी सेवन आता है सीएनजी पर, और पेट्रोल में एटीन ही आता है।
तो जो हमें जो पता था मैंने आप लोगों के साथ शेयर किया। अगर अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। अगर आगे की अच्छी अच्छी जानकारी चाहिए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you watching my video.